बॉलिविट के सूपरस्टार सलमान खान मुंबई वापस आ गए हैं। सलमान खान अपने परसल बॉडिगार्ड शेरा और स्टाफ के साथ बुदवार दे रात लंडन से वापस लोटाये हैं। उन्हें मुंबई के कलीना एरपोर्ट से बहार निकलते वे देखा गया है। शेरा सलमान खान को उनकी सफेद रंग की SUV तक ले गए क्यूंकि एक्टर पैपराजी से बचना चाह रहे थे। सलमान खान चारो तरफ से टाइट सेक्योर्टी से घिरे हुए थे। जब वह एरपोर्ट से बहार निकल रहे थे, सलमान खान ने ब्लैक कलर की टीशिट के साथ ब्ल्यू जीन्स पहनी थी। इसके साथ उन्होंने ग्रे कलर के लेधर जैकिट पहनी थी। सलमान खान के मुंबई लॉटने पर उनके फैन्स भी काफी खुश है। सलमान खान ने अपनी मुंबई इस्तेद घर के बाहर गोली बारी की घटना के बाद कुछ हफते बाद लंदन की यात्रा की थी बता दे कि मुंबई पुलिस सूत्रों के अनुसाल सल्मान खान के घर के बाहर पारिंग मामले में दो हतियार देने वाले आरोपी में से एक की मौत हो गई है एक आरोपी ने जिल में आत्मात्या कर ली हाला कि अभी तक इस मामले में कोई अधिकारिक बयान सामने नहीं आया है बताया जा रहा है कि आरोपी ने जिल के टॉलेट में बैट शीट से फासी लगा ली दरसल नौबर 2022 में सल्मान खान के सक्योर्टी लेवल को बढ़ा दिया गया है गैंकस्टर लॉरेज बिस्टनुई और गोल्डी बरार के धम्कियों के बार सल्मान खान के सेक्योर्टी को बढ़ा कर वाई प्लस प्लस कर दिया गया है